हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग ठीक होंगे। स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में और मैं हूं तनु। समर सीजन चल रहा है तो समर में बहुत ज़्यादा समस्या आती है हेयर फॉल की। पसीने की वजह से बहुत ज़्यादा हेयर फॉल होने लगता है, डैंड्रफ की शिकायत जो है वो बढ़ने लगती है, बाल इतने गिरते हैं समझ में नहीं आता कि कौन सी रेमेडी अप्लाई करें। आज मैं आपको इस वीडियो में तीन ऐसी रेमेडी शेयर करूंगी जिसके इस्तेमाल से आप अपने बालों की समस्या को ख़त्म कर सकते हैं, आप अपने बालों को हेल्दी बना सकते हैं, अपने बालों की हेयर ग्रोथ को बढ़ा सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपके स्टाइलिंग टूल से बाल बहुत ज़्यादा डैमेज हो गए हैं तो आप उसको रिपेयर भी कर सकते हैं। तो इसलिए आप इस वीडियो को पूरा देखिए। अगर आपके बालों में किसी भी तरीके की प्रॉब्लम है तो आप कोई भी एक रेमेडी को यूज़ कर सकते हैं। तीन रेमेडी आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ, तो मैं आपका ज़्यादा टाइम बिल्कुल नहीं लूँगी। मैं आपको जल्दी से फटाफट बता देती हूँ कि वो तीन रेमेडी कौन सी हैं। अगर आप अपने बालों को हेल्दी बनाना चाहते हैं तो उसके लिए कौन सी रेमेडी अप्लाई करें। साथ ही साथ अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा रफ़ है, बेजान है तो कौन सी रेमेडी अप्लाई करें, हेयर ग्रोथ के लिए कौन सी रेमेडी अप्लाई करें, तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आप मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे वीडियो के लेटेस्ट नोटिफिकेशन पहुंचे आपको सबसे पहले और आप मेरे वीडियो को देख पाएँ। तो फ्रेंड्स, आज जो रेमेडी में मैं जो तेल लेने वाली हूँ वो है निहारका शांति आंवला। एक डाबर आंवला भी आता है, आप वो भी ले सकते हैं, लेकिन मुझे डाबर आंवला नहीं मिला तो फिर मैं ये शांति आंवला लेकर आई हूँ। और ये इसमें आंवला जो होता है बहुत भरपूर मात्रा में होता है और आंवला हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। तो आज हम इसी तेल का जो है इस्तेमाल करने वाले हैं। इस तेल से कैसी रेमेडी बनानी है, किस तरीके की रेमेडी बनानी है, ये आपको देखना है। तो मैं आपको जल्दी से फटाफट बता देती हूँ कि हमारी फर्स्ट रेमेडी जो है वो है हमारे बालों के हेल्दी बनाने के लिए। अगर आपके बाल मजबूत नहीं है, बाल आपके बिल्कुल भी हेल्दी नहीं है, तो आपको क्या करना है, आपको करनी है मसाज तेल से। ठीक है फ्रेंड, किस तरीके से तेल लगाना है, किस तरीके से मसाज करना है, ये मैं आपको दिखा देती हूँ।
आपको लेना है ऑयल। मैं यहाँ पर शांति आंवला ले रही हूँ, आप डाबर आंवले का इस्तेमाल करें। अगर आपके पास नेहा शांति आंवला है तो भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, अब मैं इसको अपने कटोरी में निकाल लूँगी। आपको इतना ऑयल लेना है जितना कि आप अपने बालों में लगाते हैं। बालों की लेंथ ज़्यादा है तो आप ज़्यादा ऑयल लीजिए, अगर बालों की लेंथ कम है तो आप उस हिसाब से तेल लीजिए। आप चाहें इसको थोड़ा सा गुनगुना करके भी आप अपने बालों में लगा सकते हैं, लेकिन गर्मियां हैं तो मैं गर्मियों में ज़्यादा गुनगुना ऑयल अपने बालों में नहीं लगाती हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी महसूस होती है, तो इसलिए मैं ठंडा ही अपने बालों में अप्लाई करूँगी। इसकी एप्लीकेशन देख लेते हैं कि किस तरीके से एप्लीकेशन करना है। अगर आप अपने बालों को मजबूत बनाना चाहते हैं तो इस ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं क्योंकि इसमें आंवला होता है, इससे बाल हमारे हेल्दी रहते हैं। आपको अपने स्कैल्प से लेकर पूरे बालों की लेंथ में लगाना है, अच्छे से अप्लाई करना है रब कर करके, लेकिन ज़्यादा हल्के हल्के हाथों से ही करें, ज़्यादा मजबूत हाथों से ना करें, इससे हेयर फॉल बढ़ जाएगा। और आपको करनी है मसाज, कम से कम आप आपको पाँच से दस मिनट तक मसाज करनी है। इस ऑयल को या तो आप ओवरनाइट रखें या फिर शैम्पू करने से पहले दो घंटे पहले आप इस ऑयल को लगा लीजिए। दो घंटे के बाद आपको जो है शैम्पू करना है। तो आप इस तरीके से इस रेमेडी को कंटिन्यू भी कर सकते हैं। आप जब भी हेयर वॉश करें तो आप इसको दो घंटे या तीन घंटे पहले लगा सकते हैं। तो आप इस तरीके से ऑयल लगा के जूड़ा बना लीजिए।
दूसरी रेमेडी उन लोगों के लिए है जो अपने बालों को बढ़ाना चाहते हैं, हेयर ग्रोथ को इम्प्रूव करना चाहते हैं। हेयर ग्रोथ बिल्कुल भी नहीं बढ़ता है, बाल बहुत ज़्यादा रफ़ रहते हैं, बाल बिल्कुल भी बालों में शाइन नहीं है, तो उसके लिए मैं रेमेडी बताने वाली हूँ। साथ ही साथ आपको डैंड्रफ से भी छुटकारा मिलेगा और आपकी थोड़ी बहुत हेयर फॉल की समस्या है तो वो भी आपकी ख़त्म हो जाएगी। तो चलिए देख लेते हैं दूसरी रेमेडी किस तरीके से तैयार करनी है।
इस रेमेडी को बनाने के लिए आपको फिर से लेना है ऑयल। आप इतना ऑयल लीजिए जितना कि आप अपने बालों में लगाते हैं। और इसके बाद आपको दूसरा ऑयल ऐड करना है, वो है कैस्टर ऑयल। कैस्टर ऑयल बालों के लिए, हेयर ग्रोथ के लिए, थिन बाल हैं आपके तो उनको मोटा बनाने के लिए बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। अगर आपके बाल गिर रहे हैं तो उनको भी रोकता है, बेबी हेयर्स को ग्रो करने में मदद करता है। तो आपको यहाँ पर आधे चम्मच ही कैस्टर ऑयल लेना है और दो चम्मच आप आंवले का तेल ले लीजिए। अब इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। मिक्स करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, इसको बिल्कुल भी गुनगुना नहीं करना है, आपको इसी तरीके से ही अपने बालों में अप्लाई करना है। फ्रेंड्स, अप्लाई करने का तरीका बिल्कुल सेम है। अगर आप कोई भी तेल लगाते हैं तो तेल लगाने का तरीका नहीं बदलता है। जिस तरीके से आप तेल लगाते हैं आप उस तरीके से अपने पूरे स्कैल्प में लगा लीजिए।
प्राइज मनी मारने के लिए लाश की अच्छी एक्टिंग कर रहा
पूरे बालों की लेंथ में अप्लाई करिए, क्योंकि बालों की लेंथ में ऑयल लगाना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। हम आधे से ज़्यादा लोग करते हैं कि स्कैल्प में ऑयल लगा लेते हैं, लेकिन बालों की लेंथ में अप्लाई करना भूल जाते हैं, जिससे वहाँ पर दो मुँहे बालों की समस्या जो है वो खड़ी हो जाती है।
मरने की कितनी अच्छी एक्टिंग कर ले फिर भी सलमान भाई मेरी तरफ है। प्राइज मनी मैं ही ले जाऊँगा ये फिक्स हो गया है। ये तू है ना मामा टीम होने से क्या बात कर रहा है? शायद कोई मंत्र पढ़ रहा है।
तो इसलिए अगर आपका तेल बचे तो आप अपने बालों की लेंथ में ज़रूर ही अप्लाई करें।
सांस लेते रहना वरना सचमुच मर जाओगे।
इसको भी आप ओवरनाइट रख सकते हैं या फिर दो घंटे पहले आप लगा लीजिए वॉश करने से, और उसके बाद शैम्पू को कर लीजिए।
नरसिंह राव जी शाम को मामा जी आपसे डील की बात करना चाहते हैं। हाँ ठीक है। शाम को गेस्ट हाउस पे आ जाना।
थर्ड रेमेडी उन लोगों के लिए है जो बहुत ज़्यादा स्टाइलिंग टूल का इस्तेमाल करते हैं, जिसकी वजह से बाल बहुत ज़्यादा रफ़ हो गए हैं, बाल बहुत ज़्यादा डैमेज हो गए हैं, बालों में बिल्कुल भी चमक नहीं है, अपने बालों को रिपेयर करना चाहते हैं, तो उसके लिए मैं आप लोगों को रेमेडी शेयर करने वाली हूँ। फ्रेंड्स, जितना आप हीट टूल से दूर रहेंगे उतने ही बाल आपके बहुत ज़्यादा खूबसूरत रहेंगे, क्योंकि जब भी हम अपने स्टाइलिंग टूल का इस्तेमाल करते हैं तो उससे हमारे बाल जो है ख़राब हो ही जाते हैं कहीं ना कहीं। अगर आप बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं तो आप देखेंगे कि आपके बाल और भी ज़्यादा रफ़ और बेजान हो जाते हैं। उससे क्या होता है, हमारा हेयर ग्रोथ भी नहीं बढ़ता और बाल देखने में बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते। अगर आप भी उन्हीं में से हैं तो आप ये वाली रेमेडी को यूज़ कर सकते हैं। इस रेमेडी के इस्तेमाल से आप अपने बालों में जान डाल सकते हैं, आप अपने खोए जो आपके बालों की चमक खो गई हो आप उसको दोबारा वापस ला सकते हैं। साथ ही साथ ये रेमेडी उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी है जिनके बाल बहुत ज़्यादा पतले हो गए हैं या फिर नए हेयर को उगाना चाहते हैं, बेबी हेयर्स हैं वो बढ़ नहीं रहे हैं, तो उसके लिए भी ये रेमेडी बहुत अच्छी है। तो इस रेमेडी को किस तरीके से बनाना है ये देख लेते हैं।
इस रेमेडी को बनाने के लिए आपको लेना है फिर से ऑयल। आप दो से तीन चम्मच ऑयल ले सकते हैं अपने बालों की लेंथ के हिसाब से। और दूसरा इंग्रेडिएंट जो इसमें ऐड करना है वो है प्याज का रस। प्याज का रस हम यहाँ पे इसलिए इस्तेमाल कर रहे हैं, ये हमारे डैमेज बालों को रिपेयर करता है, हेयर फॉल को रोकता है। तो बहुत सारी जो समस्याएँ होती हैं बालों में से वो दूर हो जाती हैं। और अगर जब आप इसमें प्याज को प्याज के रस को ऐड कर रहे हैं तो इसकी स्मेल आपको लगाते हुए आएगी। जब आप हेयर वॉश कर लेंगे शैम्पू से तो बिल्कुल भी नहीं आएगी। आप इसको आधे घंटे पहले ही अपने बालों में अप्लाई करें। जैसे आप हेयर वॉश करने जा रहे हो तो आधे घंटे आप पहले लगा लीजिए और उसके बाद जो है माइल्ड शैम्पू से आप अपने हेयर वॉश कर लीजिए। तो आप इस तरीके से तीनों रेमेडी का इस्तेमाल कर सकते हैं। जिस जिस तरीके की प्रॉब्लम है तो आप उस तरीके से इस रेमेडी को इस्तेमाल कर लीजिए।
तो फ्रेंड्स, आप इस तरीके से तीनों रेमेडियों का इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको जो भी प्रॉब्लम हो आप उस रेमेडी का इस्तेमाल करें और अपने बालों को आप हेल्दी बना सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा आसान सी इफ़ेक्टिव रेमेडी है। गारंटी से आपके बालों में जो भी प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी, क्योंकि हमने यहाँ पर लिया है आंवले का तेल। आंवला बहुत अच्छा होता है हमारे बालों के लिए। बाल इससे हमारे बहुत ज़्यादा हेल्दी रहते हैं, बालों में जो प्रॉब्लम होती है वो दूर होती है। अगर आप इसको रेगुलर करेंगे तभी आपको रिजल्ट मिलेगा। ऐसा नहीं है कि आपने वीडियो को देखा और एक बार किया और आप सोचें कि अब हमारे बाल अच्छे हो जाएंगे, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। मैं हर वीडियो में ही कहती हूँ कि अगर आप कोई भी रेमेडी यूज़ कर रहे हैं तो आपको थोड़ा टाइम ज़रूर लगता है, ठीक है। तो आप आराम से इस रेमेडी को बेहिचक जो है इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही साथ ये मैन वुमेन दोनों के लिए है, कोई भी इसको यूज़ कर सकता है, हालांकि बच्चे भी यूज़ कर सकते हैं और इस रेमेडी का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। और इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपको कुछ पूछना है तो आप मुझे नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूँगी। और फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि आपको आज का वीडियो यूज़फुल लगा होगा। अगर थोड़ा सा भी यूज़फुल लगा है तो एक लाइक ज़रूर करें, साथ ही साथ अपने फ्रेंड्स लोगों में भी शेयर करें। और फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे वीडियो के लेटेस्ट नोटिफिकेशन पहुंचे आपको सबसे पहले और आप मेरी वीडियो को देख पाएँ। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.